बोजपूरी फिल्मों की एक्ट्रिस रही अकांग्शा दुबे की मौत की केस में पुलिस ने भोजपूरी सिंगर समर सिंग और उनके भाई संजस सिं खिलाफ केस दर्ज कर लिया नहीं पुलिस ने वारनसी के एक होटल में अकांग्शा दुवी की लाश मिलने के एक दिन बाद मामले के आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया है बतादे वारनसी के पुलिस कमिशने संतोज सिंग ने सोम वार को मामले के बारे में जानकाई देते हुए कहा कि दर्ज केस में दो आरोपियों के नाम शामिल है इन में से एक भोजपूर इंडस्ट्री से जुड़े समर सिंग और दूसरा नाम उनके भाई संजय सिंग का है अपनी आने वाली फिल्म की शूटिंग के लिए वारनसी में थी और सारनाथ पुलिस थानाक शेतर के अंत्रगर आने वाले एक होटल में रुकी हुई थी और जब उनका मेक अप आर्टिस्ट होटल के कमरे में पहुँचा तो उसने कमरे में अकांगशा दुबे को फांसी पर लटका पाया मेक अप आर्टिस्ट राहूल ने बताया मैंने उनके कमरे का दर्वाजा खट-कटाया लेकिन उन्होंने दर्वाजा नहीं खोला बात्रूम में पानी चलने के आवाज सुनी तो मैंने 25 मिनट तक इंतजार किया लेकिन जब उसके बाद भी दर्वाजा नहीं खोला तो मैंने होटल स्टाफ को फोन किया इसके बाद जब दर्वाजा खुला तो उन्हें लड़का हुआ पाया उन्होंने कहा कि वो अकांग्षा के साथ पिछले 20 साल से काम कर रहे थे दोनों एक ही शहर भडोही से थे बताद एकांग्षा ने भोजपुरी म्यूजिक एलबम और फिल्मों में काम किया था अकांग्षा के इंस्टाग्राम पर बहुत बड़ी फैन फॉलोविंग थी और उनके रील वीडियो काफी लोग प्रिया थे तो आपकी इस वीडियो पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम जानकाई जानने के लिए देखते रहें न्यूज नेशन का डिजिटल प्लाटफॉर्म